तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे तिरिपूरा की राजधनी अगरतला सिटी के बारे में तो वीडियो के एंट तक जरूर देखें दोस्तो नुर्थिश्टरन इंडिया में गौहाटी के बाद अगरतला सबसे इंपर्टन सिटीज में से एक माना जाता है यह हावरा नदी के तब पर इस्थे तिरिपुरा की राजधनी है अगरतला इरिया इन पोपलेशन की हिसाब से तिरिपुरा का सबसे बड़ा शेहर है मंगला देश से मेज 2 किलोमीटर दूर इस्थीत ये शेहर संस्क्रीतिक रूप से भी काफी समरिध धंबाना जाता है अगरतला शेहर 76.51 किलोमीटर में फैला हुआ है तथा आज के दिन यहां के आबादे करे 6.15.000 है एजुकेशन के मामले में केवल अगरतला ही नहीं बलके पूरा तिरिपुरा काफी हाई है तिरिपुरा की लिटरिसी रेट लगफ़क 88% है तो वही अगरतला की लिटरिसी रेट 94.45% है अगरतला में उफिशियल लिंग्विज बेंगोली कोगबरुक और इंगलीशे इनकी इलवा हिंदी उगर्या भी बोली जाती है अगर बात करें अगरतला की इतियास के बारे में तो अगरतला उस वक्त परकास में आया जब मानिक्या दिंस्ट्री ने इस शेहर को राजधनी बनाया उन्नीस वी शतबदी में कोगी के लगातर हमलों से प्रेशन होकर महाराजा मानिक्या ने उत्रीत रिपुरा के उधैपुर इस्तित रंगापटी से अपनी राजधनी को अगरतला शिफ्ट किया और आज अगरतला जिस रूपे दिख़ए देता है दिरासल उसके परकलपना 1940 में महाराजा वीर विक्रम किशोर मनिक्या बहादर ने की थी उन्होंने इस समय इहां पर सड़क मार्केट बिल्डिंग और इहां के नगर पालिका की युजना बनाई थी तथा आज भी अगरतला सिटी में आपको उस दोर के कई भगवी इमारते देखने को मिलेंगी जैसे कि 1901 में निर्मित उज्जैन महल इहां अगरतला का मुखे इसमारक है जो मुगल एरोपेन में सिर्फ सिली में निर्मित है अगरतला शुरू से अपने खान पान के लिहाज से भी काफी परसिद्ध है रात के वाक्त अगरतला के संकों पर आपको एक अलगी चमक देखने को मिलेंगी जहां आप इंडियन और चाइनीज इस्टिरिट फोड्स का भी मज़ा ले सकते है बाकी यहाँ पर कई ऐसी चीज़े है जो अगरतला को परेटिकों के लिए काफी आकरिशित बनाती है उनमें से एक ही यहाँ का परीभ़न सुविध है अगरतला रेल्वे हाईवे एन इयर्वे से भी परकार से देश के अल्डेपरंच से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है अगरतला इयर्पोट से आपको बहुत से शेहरों के लिए डारेक्ली फैलेट मिल जाएगी अगरतला रेल्वे इस्टेशन जो इहाँ का सबसे वीजेश इस्टेशन है जहाँ से दिल्ली, बेंगलूर, भोपाल, डेवगर, डिबरुगर, कॉलकाता, उगरिया के लिए ट्रेयर मिलती है अगरतला के लिए सबसे बेस्ट रेल्वे इस्टेशन है जो इहाँ से 558 किलोमीटर दूर इस्थी थे